तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन में देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक अपने पास यहाँ से एक क्वाइन है resting on the bottom of a beaker. ये जो है, ये जो है क्वाइन है, दिस इज द कॉइन। अगर ये यहाँ पे रेस्ट पे है, area of light travelling from the surface of the liquid move along, एक रे आ रही है और सरफेस से पास हो जा रही है। How fast is light travelling liquid, मतलब जो लाइट है उसकी स्पीड निकालनी है यहाँ पे वाटर में, ठीक है ना। तो अगर मुझे स्पीड यहाँ पे कैलकुलेट करनी है तो स्पीड का क्या फार्मूला होता है, तो स्पीड का तो डायरेक्ट फार्मूला अगर देखोगे यहाँ पे स्पीड निकालने के लिए एक काम करते हैं, स्पीड निकालने के लिए जो पॉइंट पी है, ये जो पॉइंट पी है, अगर मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर बनाऊँ, यहाँ पे परपेंडिकुलर, तो ये angle, this angle is theta, critical angle होगा, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री है, तो जो थीटा है यहाँ पे थीटा वो एक क्रिटिकल एंगल होगा। लाइट रे डेंसर से रेयरर में जा रही है, तो this is the critical angle. और ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा। तो अगर यहाँ पे आप देखोगे थीटा, तो जो पॉइंट पी है यहाँ पे, तो म्यू साइन थीटा का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है ना। तो मैं स्नेल्स लॉ यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ से जो है म्यू और मल्टीप्लाइड बाय यहाँ sine theta must be equal to one multiplied by यहाँ से साइन 90। तो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू है वन अपॉन म्यू आ गया। म्यू की वैल्यू हम सबको पता है सी बाई वी होता है, तो म्यू इज इक्वल टू अगर सी बाई वी होता है तो यहाँ से जो साइन थीटा है, ठीक है ना, तो यहाँ से वी बाई सी के इक्वल हो जाएगा वन अपॉन म्यू। तो यहाँ से वन अपॉन म्यू भी, तो वेलोसिटी जो आ जाएगी वो आ जाएगी सी साइन थीटा के इक्वल आ जाएगी। अब यहाँ से राइट, यहाँ जो ट्रायंगल बना हुआ है यहाँ पे अगर देखोगे तो ये अगर थीटा है तो ये अगर फोर है तो ये थ्री है, तो ये साइड कितना हो जाएगा हाइपोटेन्यूज, क्योंकि ये 90 है, लाइट रे ऐसे चली जा रही है, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर प्लस यहाँ से थ्री का स्क्वायर अंडर रूट, जो कि यहाँ से फाइव के इक्वल आ जाएगा। तो v is equal to light की स्पीड c और साइन थीटा मतलब यहाँ से sine theta that is three by यहाँ से फाइव, तो थ्री इंटू टेन की पावर यहाँ से एट और यहाँ से थ्री से मल्टीप्लाई कर दो दैट इज़ फाइव, मतलब यह आ जाएगा nine upon five into ten की पावर एट। और नाइन अपन फाइव अगर तुम देखोगे यहाँ से तो वन पॉइंट यहाँ से वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड के इक्वल आ जाएगा। तो इस लॉजिक से अगर देखोगे तो अपना डी ऑप्शन सही हो जाता है।